गौपू काया यहां तक कि राजा के दर्वार के ही बहुत से मंत्री और धनी व्यापारी भी उस रास्ते से उजरे लेकिन किसे ने भी उसे इठाना ठीक नहीं समझा। किसान सबजियों का भार लेकर आया। किसान ने अपना बोज नीची रखा और पत्थर को सड़क से बहार धकेनने का प्रियास किया। काफी मुशक्त के बाद आगेकार उसे सफलता मिली। किसान जब अपनी सबजिया लेने वापस गया तो उसने देखा कि सड़क पर एक परस पड़ा था। परस में कई सोने के सिक्के और राजा का एक नोट था। नोट में लिखा था कि सोना उस वेक्ते के लिए था जिसने सड़क से चटान को हटाया था।